आज Independence Day है, उसकी मुबारक बात देता हूँ, साथी साथ हमारे डक्टर सोयल और पूरी उनकी टीम को, क्योंकि एक हास्पिटल होना बहुत जरूरी था, और सोयल को सभी बिदर के सिटी के सभी लोग जानते हैं, और बहुती अच्छा बिदर का Old City Hospital Administration किये हैं, तो इसके लिए म बहुत बहुत उनके लिए मुबारक बात देता हूँ, हमारे से सरकार से जो भी सपोर्ट है, जरूर उनको हम करेंगे, बड़ेड अस्पताल, सफा अस्पताल, हम मैं और रहिम खान मिलके उद्गाडन कर रहे हैं, बहुत खुशी हो रही है, बहुत ही गर्व की बात है, कि बीदर जैसे एक जिला के अंदर मैं, पूरे सुविदाओं के साथ, जो हमारे सोहिल जी, डॉक्टर सोहिल को मैं पहले से भी जानता हूँ, क्योंकि कोविड के समय पे जब पूरे पेशेंट लोग मुझे फोन करते थे, आक्सिजिन के लिए, बेड नहीं है, अंबुलन्स अईसे परसिते में, बेंगलू से जब कभी भी मैं सोहिल को बात किया, उन्होंने इसे पेशेंट को एडमिट करके, जितना हो सकता है, उतना कोशिश करके, उस पेशेंट का जान बचाना के काम, डॉक्टर सोहिल ने किया है, तो आज वीदर जैसे हमारे जिले में, एक जारम भी किया है, बहुत खुशी की बात है, जिएक आज सेहत ही सब कुछ है, अगर सेहत नहीं है, तो कुछ भी नहीं है, लोग बहुत ही दवाव में काम कर रहे हैं, एक तरह टेंचन है, एक तरह पॉलिशन है, टेंचन से भी इन्साम की सेहत बिकड़ जाता है, चोटे च चोटे बच्चों को जब हम देखते हैं तो किसी को बीपी है तो किसी को शुगर है तो किसी को किड्नी प्राबलम है किसी को हाट का प्राबलम है ऐसे इसमें उनको देखबाल करना उनका चिकेटसा करना सभी का समाज का पूरा जिम्यदारी है और डॉक्टर सोहिल विदेश को जाके महाँ पर सर्व करके उनके और उन्होंने और उनके धर्मपत्नी दोनों मिलके एक बड़ा आस्पताल उन्होंने खुला है तो मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ सोहिल को भी एक सला देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो लोग अमीर लोग हैं गरीब लोग भी हैं जो गरीब लोग हैं उनको कम फीस लेके उनका अगर चिकित्सा करते हैं उनके तरफ तो मैं समझता हूँ कि बड़ा उपकार होता है बड़ा समाज के लिए एक जोहना युगदन होता है तो उसे उपर वाले भी आप लोगों को बहुती जो एना अश्रवात देता है इसा काम करिये और बीदर जिले के लोगों के सेहत के लिए आपने जो काम किया है मेरे तरफ से रहिमकान के तरफ से सरकार के तरफ से आपको जो कुछ भी मदद चाहिए करने के लिए तैकिकात करने के लिए हम आधिश दिया है तैकिकात का जो भी रिपोर्ट आता है उसके ओपर एक्शन ले लेंगे